हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं दीपू बाबा स्वागत करता हूं the Himalayan dogs channel पे। दोस्तों, आप लोग के बीच में फिर से लेके आया हूं एक काफ़ी अच्छी वीडियो। तो दोस्तों, ये video like share and subscribe कीजिएगा और अपना प्यार दोस्तों यूं ही बरकरार रखिएगा। तो दोस्तों, जो आप लोग के बीच में वीडियो लाया हूँ, अभी जो सर्दी का मौसम है दोस्तों, जो भेड़ पालक हैं अभी उच्च हिमालय क्षेत्र से अभी जो गर्म तटीय इलाके हैं, गर्म इलाके हैं दोस्तों, वहाँ पलायन कर रहे हैं। तो इस बीच में दोस्तों एक छोटी सी वीडियो आप लोग के बीच में लेके आया हूँ उनके ऊपर। जो गद्दी लाइफ है दोस्तों, जो Shepard's की लाइफ है, वो काफ़ी टफ भरी लाइफ है। तो इनको दोस्तों जंगली जानवर और काफ़ी प्रकार के जंगली जानवर जैसे भालू, बाघ और तेंदुए का सामना करना पड़ता है। और दोस्तों कई बार इलाकों में जाते हुए तो लोगों से भी टकराव हो जाता है इनका। तो इसलिए दोस्तों अपनी भेड़ों की रक्षा के लिए और स्वयं अपनी रक्षा के लिए ये जो भोटिया प्रजाति के डॉग हैं दोस्तों, एक्चुअल में जो लोकल भाषा है हमारी होनी कुकुर और वैसे दोस्तों इंग्लिश में Himalayan mustiff और Sheep डॉग भी कहते हैं दोस्तों, तो वो पालते हैं दोस्तों ये। तो इनके पास दोस्तों बेसिकली दो प्रकार की बकरियां पालते हैं ये। एक जो भेड़ है सीप और दूसरी दोस्तों कटेली बोलते हैं जो लंबे बाल वाली होती है हमारी लोकल भाषा में, तो उसका पालन करते हैं। दो प्रकार की दोस्तों इनके पास बकरियां होती हैं। तो ये जो सर्द जब मौसम है ये तब गर्म इलाकों में, और जब गर्मी का मौसम होता है तब ये सर्दी वाले इलाके में पलायन करते हैं। तो आप देख सकते हैं दोस्तों, जो इनके पास जो कुत्ते होते हैं, जो Shepard's के पास काफ़ी अच्छे और बड़े प्रजाति के कुत्ते होते हैं। छोटी प्रजाति का कुत्ता दोस्तों जो भेड़ की आ, मतलब उसे देख के जो जंगली जानवर है और आम जो इंसान है, जो ये जो अगर कोई भेड़ को नुकसान पहुंचाने कोई इंसान या इन लोगों को नुकसान पहुंचाने कोई इंसान आए तो जो छोटे प्रजाति के कुत्ते हैं तो उनको देख के नहीं डरते हैं दोस्तों, चाहे जानवर है चाहे इंसान है। तो इसीलिए दोस्तों ये बड़ी प्रजाति के कुत्ते पालते हैं। और दोस्तों आप देख सकते हैं जो ये ब्लैक कलर की फीमेल है दोस्तों, ये काफ़ी ज़बरदस्त है। और जो ये दूसरी फीमेल है ब्लैक एंड टेन कलर में, तो ये इसी का बच्चा है। ये दोस्तों जब गर्मी के सीज़न में जब ये पलायन ऊपर को पलायन कर रहे थे ठंडे इलाके में, तब ये फीमेल बीमार हो गई थी ब्लैक एंड टेन वाली, तब इसलिए दोस्तों इसकी क्वालिटी उतनी ज़बरदस्त नहीं बन पाई। तो दोस्तों जो ये भेड़ पालक हैं, इनका जो जीवन है दोस्तों काफ़ी संघर्षशील जीवन है। तो इनको अपने जीवन में काफ़ी परेशानियां होती हैं। तो पहली बात तो अपने घर से दूर ये जंगलों में अपना पूरा जीवन व्यतीत कर देते हैं। तो घर भी जाना होता है दोस्तों, जैसे एक कोई फौजी या एक कोई दूर नौकरी करने वाला बंदा अपने जो बच्चों को काफ़ी समय तक मिलता नहीं मतलब मिल नहीं पाता है, जो घर नहीं जा पाता है तो इसी प्रकार का इनका जीवन भी है दोस्तों। तो आप देख सकते हैं जंगलों में इनने रहना, खाना, हर चीज़ इनका जंगलों में ही रहता है दोस्तों। तो कई बार ऐसा भी होता है कि कई लोग जैसे जंगलों में चलते चलते काफ़ी उच्च जो हिमालय क्षेत्र हैं दोस्तों, वहाँ पे कई बार चट्टानों से गिर के भी कई लोगों की मौत हो चुकी है दोस्तों इसमें। कई बार इनका जो बकरी है दोस्तों और बकरियों की भी काफ़ी नुकसान हो जाता है। जब दोस्तों ठंडे इलाके में हिमपात होता है तो उस दौरान भी इनकी जो बकरियाँ हैं तो काफ़ी नुकसान हो जाता है। और जो प्लेन एरिया है दोस्तों, जैसे जो गर्म इलाके हैं इस क्षेत्र में जंगली जानवर जैसे वहाँ पे भालू बाघ का काफ़ी खतरा होता है तो इससे भी दोस्तों इनको काफ़ी परेशानी होती है। तो इसीलिए ये जो इस प्रजाति का जो Himalayan mustiff डॉग है दोस्तों तो इनके पास अवेलेबल रहता है, ये हमेशा पालते हैं इसे। और आप लोग देख सकते हैं तो काफ़ी अच्छी क्वालिटी के हैवी जो Himalayan mustiff डॉग हैं तो जो ये भेड़ पालक हैं भाई, जो हमारे गद्दी समाज से बिलोंग करते हैं तो इनने रखा है, इनका नाम रमेश है। तो आप देख सकते हैं इनके पास काफ़ी अच्छी फीमेल है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं खुले आसमान के नीचे ये अपना पूरा जीवन व्यतीत करते हैं। बारिश हो, धूप हो, बर्फ़ पड़े, चाहे कैसा भी मौसम है, ये लोग दोस्तों इसी प्रकार अपना जंगल में इसी प्रकार अपना जीवन व्यतीत करते हैं। बारिश के सीज़न में दोस्तों ये लोग टेंट लगाते हैं। बाकी कई बार ऐसा होता है कि ये सर्दी इलाकों में भी बिना टेंट के सो जाते हैं। तो दोस्तों जो अपना हिमाचल एरिया है, हिमाचल एरिया में तो जो यहाँ सरकार ने जो गद्दी समाज है, जो ये Shepard's लोग हैं तो इन लोगों को काफ़ी सुविधाएँ दे रखी हैं। पर आप हमारे Uttarakhand के अंदर देखेंगे तो इन लोगों को उतनी सुविधाएँ उपलब्ध नहीं है। अगर ये वीडियो कोई जैसे इससे संबंधित सरकारी कर्मचारी, इससे संबंधित सरकार से कोई देख रहा हो तो प्लीज़ आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि इन लोगों के ऊपर भी कुछ बहुत इनको सुविधाएँ मिले। तो इनको मेडिकल सुविधा उतनी उपलब्ध, जैसे यहाँ हॉस्पिटलों में दोस्तों उच्च जो अच्छे अच्छे हॉस्पिटल हैं रास्ते में, जैसे ये प्लान करते हुए कई हॉस्पिटल पड़ते हैं तो इन लोगों को वहाँ पे जो अच्छी सी जैसे इनकी भेड़ बीमार होगी, इनका डॉग बीमार हो गया तो इन लोगों को वहाँ पे Uttarakhand के अंदर हमारे इधर तो अच्छी इनको मेडिकल सुविधा नहीं मिल पाती है तो इस कारण इनको काफ़ी लॉस होता है। तो कृपया करके जो भी ये पशु संरक्षण अगर जो विभाग से या इस जो क्षेत्र में जो कार्यरत हैं तो उन लोगों से हम गुजारिश करते हैं तो कृपया करके इन लोगों की एक मतलब छोटी सी जो परेशानी है वो हल करने की कोशिश करना, क्योंकि यह जो गद्दी समाज है और ये जो Shepard's जो लोग हैं तो एक प्रकार से देखा जाए हमारे जो हिमालय क्षेत्र हैं तो यहाँ की एक संस्कृति को भी अपने साथ लेके चलते हैं। ना ना ही ये अपने पैसे कमाने के लिए ही, ना ही ये अपने जो ये बकरी पालन कर रहे हैं, उसके साथ ही ये हमारी जो संस्कृति है। और दोस्तों आप लोग को जान के एक चीज़ हैरान, हैरानी होगी, जो ये जो बकरी जैसे जो भेड़ चलते हैं सीज़न में तो दोस्तों जो ये आप पेड़ पौधे देखते हैं तो जो बीज होता है दोस्तों वो भी एक एरिया से दूसरे एरिया में इनके द्वारा, जैसे इनकी बकरियों के बालों में या इनके उसमें के द्वारा ये जो बीजों का जो पलायन हो मतलब एक दूसरे इधर उधर जो बीज पलायन होता है दोस्तों तो वह भी होता है। ये भी काफ़ी हमारे जो नेचर है, हमारा जो क्लाइमेट है दोस्तों, उसके लिए भी काफ़ी अच्छा है। और दोस्तों जो जहाँ जहाँ ये बकरी वाले ठहरते हैं, वहाँ पे जो बकरियों के द्वारा गोबर किया जाता है, इससे भी जो हमारा जंगल है और हमारा जो इन्वायरमेंट है दोस्तों तो उसको भी काफ़ी अच्छा क्योंकि जहाँ जहाँ ये गोबर करते हैं वहाँ वहाँ जो पेड़ पौधे होते हैं, काफ़ी उनको जो नेचुरल दोस्तों उनको खाद या जो फर्टिलाइज़र है वो मिल जाता है। तो यह भी एक पॉजिटिव पॉइंट है दोस्तों। जिस एरिया में, जिस जिस एरिया में ये गद्दी लोग ठहरते हैं, वहाँ हरियाली और वहाँ के पेड़ पौधे काफ़ी अच्छे होते हैं जहाँ जहाँ ये लोग ठहरते हैं। तो यह भी हमारे इन्वायरमेंट के लिए एक पॉजिटिव पॉइंट है दोस्तों। तो आप लोग देख सकते हैं दोस्तों, जो ये भेड़ पालक है, इनकी लाइफ काफ़ी टफ होती है। आप लोग मतलब कई लोग तो समझते होंगे कि इतनी भेड़ों को मतलब उतना टफ नहीं है करके, लेकिन दोस्तों एक्चुअल में देखा जाए तो इनकी लाइफ बहुत टफ है। ये दिन भर बकरियाँ चराते हैं दोस्तों, इनको खाने का कोई उतना वो नहीं रहता है। कभी-कभी ये लोग भूखे भी सो जाते हैं दोस्तों, इतनी टफ लाइफ है। शाम को दोस्तों जो बकरियाँ आती हैं तो आप देख सकते हैं, जो इससे पहले वीडियो में मैंने आपको बच्चे दिखाए थे, तो बकरियाँ, कई बकरियाँ आप आप देख ही सकते हैं कि इतनी सारी बकरियाँ हैं तो बच्चे भी काफ़ी ज़्यादा हैं। तो ये लोग कोई जैसे आप ये देखो ये वीडियो में, तो ये जो भेड़ पालन, ये दो Shepard's हैं, तो ये जो भेड़ है देखो उसके बच्चे को दूध पिला रहे हैं दोस्तों, हाथ से दूध निकाल के दूध पिला रहे हैं। तो ऐसे ढूंढ ढूंढ के बच्चों को ढूंढना पड़ता है। तो दिन में दोस्तों डेरे की भी रक्षा करनी पड़ती है, तो इसलिए इनने डॉग, जैसे दो डॉग इनने डेरे में रखे, तो बाकी दो तीन डॉग दोस्तों इनके साथ जो बकरी जब चरने जाती है जंगल तब भी जाते हैं। तो दोस्तों एक चीज़ इन, इन इनके लिए पॉजिटिव पॉइंट है कि जैसे हम लोग दोस्तों शहरों में रहते हैं, काफ़ी पॉल्यूशन है और हमारा गाड़ी में आना जाना, हर चीज़ फास्ट फ़ूड खाना तो हमारा जो हेल्थ है दोस्तों वो काफ़ी बेकार हो जाती है और ये लोग डेली का रनअप होता है दोस्तों पंद्रह सोलह किलोमीटर और हमेशा नेचर के बीच में रहते हैं। तो जो ये जो इनका हेल्थ रहता है और जो दोस्तों ये अपना हेल्थी जो रहता है काफ़ी स्ट्रॉन्ग रहते हैं जो Shepard's लोग होते हैं, क्योंकि इनमें डेली रनअप होता है दोस्तों, इनको चलना पड़ता है। तो इनका कई बार ऐसा होता है दोस्तों, ये रात 12 बजे, दो बजे, तीन बजे उठ के भी दोस्तों भेड़ों को दूसरी जैसे एक डेरे से दूसरे डेरे में ले जाते हैं दोस्तों। तो कई Shepard's लोग अभी दोस्तों थोड़े हाईटेक हो चुके हैं। पहले तो दोस्तों जो गिनती हुआ करती थी वो अनुमानित तौर पे गिनते थे। आजकल आप देख सकते हैं इनके कानों में जो टैग लगे हुए हैं तो इनके द्वारा भी कई Shepard's लोग टैग लगा के वैसे भी गिनती हो रही है दोस्तों भेड़ों की। तो दोस्तों आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छे नेचर के बीच में इनको रहना है, काफ़ी अच्छा दोस्तों जो हेल्थी फूड हैं ये लोग खाते हैं और जो अपनी जो जीवन शैली है दोस्तों, जो यह ज़्यादातर दोस्तों जो ठंडे, जब ठंडा मौसम होता है तो यह जब हिमालय से नीचे उतरते हैं तब जाके ये जो मेल भेड़ हैं दोस्तों, जैसे फीमेल नहीं जो मेल भेड़ हैं, तो जो मेल ज़्यादा हो जाते हैं जैसे, तो उन भेड़ों को बेच के तो ये अपना जो पैसा है वह अपना कमाते हैं। और कई बार जैसे कोई भेड़ इनकी चोट से लग जाए या चोट लग जाए या ऐसे करके, तो ऐसे भी ये भेड़ निकाल देते हैं। बाकी जो बच्चे देने वाली भेड़ें होती हैं दोस्तों, उनमें से अगर कोई भेड़ जैसे थोड़ी कमज़ोर है जैसे, तो वो हाँ वह ये लोग क्या करते हैं कि जैसे दो बच्चे हैं तो दो सिंगल सिंगल बच्चे रखते हैं, ताकि भरपूर तौर पे एक बच्चे को दूध मिल जाए और बच्चा हेल्थी रहे। तो दोस्तों जब रात का समय होता है तो यह लोग भेड़ों को इकट्ठा करके अपना चारों कोनों में सो जाते हैं। जैसे चार भेड़ वाले हैं तो हर भेड़ वाला चार कोनों में सो जाते हैं। और जो इनके कुत्ते होते हैं दोस्तों, आपको मैं दिखाऊंगा, ये देखिए एक कुत्ता दोस्तों यहाँ सोया है तो दूसरा कुत्ता दोस्तों दूसरे कोने में सोया होगा, तीसरा कुत्ता तीसरे कोने में, चौथा कुत्ता चौथे कोने में। जो इनके कुत्ते होते हैं दोस्तों, इनका जो ब्लड लाइन है वो उसी प्रकार का हो जाता है। तो दोस्तों भेड़ वालों ने अपने साथ जर्मन शेफर्ड रख के भी देख लिया है। तो जर्मन शेफर्ड दोस्तों कुछ समय तक तो अच्छा काम करता है, लेकिन बाद बाद में अगर उसके मुंह में खून लग गया तो वो इन जो भेड़ के छोटे छोटे बच्चे होते हैं दोस्तों, उन्हीं को मारना स्टार्ट कर देता है। तो कई बार ऐसा देखा गया है। तो आप देख सकते हैं दोस्तों, ये जो भेड़ वालों के जो कुत्ते होते हैं ये काफ़ी मतलब ऊंचे उसमें बैठते हैं ताकि वो भेड़ों पे पूरी नज़र देखें, मतलब पूरी आ, मतलब जो भेड़ हैं तो उनको मतलब ऊँचे एरिया से देख सकें सर। और इनकी जो दोस्तों जो भेड़ वालों के कुत्ते होते हैं ये दिन में थोड़े सुस्त और रात को बहुत एक्टिव हो जाते हैं। वो रात भर जंगलों में घूमते हैं और आप देख सकते हैं रात को भेड़ जब एक एक उसमें इकट्ठा हो जाते हैं तो ये चारों तरफ़ चक्कर लगाते हैं और जो बाघ है या कोई जंगली जानवर है तो इनकी बू दूर से ही आ जाती है दोस्तों इनको। तो अगर वो आ जाता है तो इनका जो स्वभाव है वो चेंज हो जाता है, ये बहुत एग्रेशन के मूड में आ जाते हैं। कई बार जंगलों में दोस्तों इन कई दूर तक ये जो बाघ है, भालू है, चाहे कोई जंगली जानवर है तो उनको भगाया, भगाते हैं ये उनके पीछे पीछे। तो दोस्तों ये खासियत रहती है और
तो दोस्तों होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। तो आप लोगों से ये गुजारिश है दोस्तों की आप लोग भी एक बार ये Himalayan mustiff डॉग है, जो Sheep डॉग है दोस्तों, उसको पाल के देखिएगा, काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स मिलेगा आपको, काफ़ी अच्छी लॉयल्टी मिलेगी दोस्तों और ब्रीड से। धन्यवाद दोस्तों।